हेलो स्टूडेंट्स, welcome. बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने अल्कोहल के नोट्स जो हैं वो आपको पूरे सेंड किए और मोस्टली टॉपिक्स की वीडियो जो है वो मैंने आपको सेंड की। तो बच्चे, बहुत सारे स्टूडेंट्स, अब मैं जानता नहीं हूँ कि सारे स्टूडेंट्स ने आप नोट्स की स्टडी की है, वीडियो को वॉच किया या नहीं किया है, बट जिन स्टूडेंट्स ने पढ़ा है उन स्टूडेंट्स की कुछ मैसेज आए थे मेरे पास कि कुछ टॉपिक्स की वीडियो जो है सर आप अपने लेवल पर बना के हमें सेंड कीजिएगा। तो वो वीडियो जो है वो मैं आज बना रहा हूँ और आप आ, बाकी स्टूडेंट्स भी जो हैं इन वीडियोस को अच्छे से वॉच कर लें। तो बच्चे, ये टॉपिक है आपका एसिडिक नेचर ऑफ अल्कोहल के। बेसिकली हमने अल्कोहल पढ़ा कि अल्कोहल का कौन सा नेचर होता है वो हम डिस्कस करेंगे। नोट्स मैंने भेजे हैं, उन नोट्स पर बिल्कुल एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू और बिल्कुल इजी लैंग्वेज में लिखा हुआ है, लेकिन बहुत सारे बच्चों का बेसिक क्लियर नहीं है तो उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो बच्चे आपको अच्छे से समझना है। सबसे पहले देखो अल्कोहल क्या है, R O H, R O H आपके पास क्या है, अल्कोहल है। और ये जो ओ एच है इसको हम हाइड्रोक्सिल ग्रुप कहते हैं और ये आर जो है ये हमारे पास एल्काइल ग्रुप होता है। तो एल्काइल ग्रुप के केस में ये अल्कोहल होगा और जब एराइल होगा तो ये फिनोल होगा। फिनोल्स के नोट्स भी मैं आपको सेंड कर रहा हूँ। तो समझना है बच्चे कि बेसिकली ये आर क्या है, ये R it is the carbon chain, ये कार्बन चेन है, यहाँ पे C H three, C H two, ठीक है, ओ एच, ये आपके पास ये एक अल्कोहल है। और ऐसे ही जो चेन आगे बढ़ती जाएगी वो अल्कोहल्स जो हैं वो आगे बढ़ते जाएंगे। तो यहाँ पे बच्चे, बहुत सारे बच्चों को ये कन्फ्यूज़न थी और पता नहीं था कि आप बार बार देख रहे हो कि वन डिग्री अल्कोहल लिखा होता है, टू डिग्री अल्कोहल लिखा होता है और थ्री डिग्री अल्कोहल लिखा होता है। तो बच्चे वन डिग्री अल्कोहल या तो आप ये देखोगे लिखा हुआ, या फिर आप देखते हो प्राइमरी अल्कोहल लिखा होता है, सेकेंडरी अल्कोहल लिखा होता है और टर्शरी अल्कोहल लिखा होता है बच्चे। तो वन डिग्री को हम प्राइमरी कहते हैं, टू डिग्री को हम सेकेंडरी कहते हैं और थ्री डिग्री को हम टर्शरी अल्कोहल कहते हैं। सो this ये प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी इस बेस पे है कि यहाँ पे ये वाला जो कार्बन है जिसके साथ directly C O H attach है, यहाँ पे इस कार्बन के साथ कितने एल्काइल ग्रुप अटैच हैं, इस बेसिस पे हमने इसको प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी कहा। बच्चे अगर हम इसको खोल के लिखें तो देखा देखना है आपने, अगर हम इसको C H three C H two ये सी एच टू है मीन्स ये सी ये एच ये ओ एच कार्बन की वैलेंसी चार होती है तो ये चार बॉन्ड बना रहा है, एक, दो, तीन, और इसके पीछे क्या है, ये सी एच थ्री है। तो अब इस कार्बन, जिस कार्बन के साथ डायरेक्टली ओ एच अटैच है, उसको हम अल्फ़ा कार्बन कहते हैं, और इस कार्बन मतलब आपको याद रखना है, जिस कार्बन के साथ directly O H group hydroxyl group attach है, उसके साथ कितने एल्काइल ग्रुप अटैच हैं, उसके बेसिस पे हम उसको वन डिग्री, टू डिग्री या थ्री डिग्री कहते हैं, या प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शरी कहते हैं। इस कार्बन के साथ, इस कार्बन के साथ कितने एल्काइल ग्रुप अटैच हैं, तो अगर एक ग्रुप अटैच होगा तो उसे हम प्राइमरी अल्कोहल कहेंगे, दो C H three alkyl group होंगे तो उन्हें हम सेकेंडरी कहेंगे, और तीन होंगे तो उन्हें हम टर्शरी कहेंगे। लेकिन इसके बेस पे आप यहाँ पे जो एच हैं ये भी रिड्यूस होते जाएँगे। जैसे देखो ये हमारे पास क्या है, ये वन डिग्री अल्कोहल है, जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक अल्काइल ग्रुप है, सी एच थ्री हमारे पास यहाँ पे एक है, तो क्या हुआ, इसको हम लिख सकते हैं C H three C H two O H, ये हमारे पास क्या है, वन डिग्री अल्कोहल है। सिमिलरली अगर हम टू डिग्री कहें तो टू डिग्री में मैंने क्या बताया कि वहाँ पे दो अल्काइल ग्रुप होंगे। जैसे यहाँ पे एक अल्काइल है तो अब दूसरा अल्काइल ग्रुप होगा, तो जब दूसरा अल्काइल ग्रुप होगा मीन्स इस एच को रिप्लेस अब कौन करेगा, सी एच थ्री कहेगा। तो हमारे पास क्या होगा, अगर हम इसको लिखेंगे तो क्या है, यहाँ पे सी है, सी के साथ क्या है, ओ एच है, यहाँ पे एच है, यहाँ पे सी एच थ्री है और यहाँ पे सी एच थ्री है बच्चे। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे दो हमारे पास एक अल, एक अल्काइल ग्रुप ये है, एक अल्काइल ग्रुप ये है, तो ये हमारे पास हुआ टू डिग्री अल्कोहल, या जिसे हम सेकेंडरी अल्कोहल भी कहते हैं। अब देखो यहाँ पे C H three C H two था, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, सी एच हो गया, सी एच हो गया। अब एक एच यहाँ से क्या हो गया, कम हो गया, तो सी प्राइमरी अल्कोहल में सी एच टू है, लेकिन सेकेंडरी अल्कोहल में सी एच है। अब एक एच यहाँ पे रिड्यूस हो गया उस कार्बन के साथ जहाँ पे डायरेक्टली ओ एच अटैच है। कार्बन की वैलेंसी फोर होती है तो हमने उस अकॉर्डिंग देखना है। अब जो थ्री डिग्री होता है तो वहाँ पे क्या है, अब इस एच की जगह भी क्या आ जाएगा, सी एच थ्री आ जाएगा, तीन हो जाएंगे, C H three, C H three, C H three और क्या आ गया साथ में ओ एच। तो यहाँ पे कितने अल्काइल ग्रुप हो गए, एक अल्काइल ग्रुप, दो अल्काइल ग्रुप और तीन अल्काइल ग्रुप। तो इसको हमने कहा थ्री डिग्री अल्कोहल और टर्शरी अल्कोहल। तो आप देखो यहाँ पे प्राइमरी अल्कोहल में दो एच थे, यहाँ पे क्या हो गया, एक एच हो गया और यहाँ पे कोई भी एच नहीं है। तो ये हमारे पास वन डिग्री है, ये हमारे पास टू डिग्री है और ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास थ्री डिग्री अल्कोहल है। One degree, two degree and three degree, primary, secondary and tertiary alcohol. तो बच्चे ये था यहाँ से बच्चे मोस्टली बच्चे जो हैं वो कंफ्यूज हो रहे थे। अब जो हम टॉपिक पे आते हैं कि एसिडिक नेचर ऑफ अल्कोहल, के अल्कोहल का कौन सा नेचर है, एसिडिक है या बेसिक है। तो बच्चे क्या है, आपने याद रखना है और आपने पढ़ा भी है कि एसिडिक नेचर क्या होता है कि जब भी कोई भी कंपाउंड H positive को बाहर लूज करता है, डोनेट करता है H positive को, तो उसको उसके बेसिस पे हमें ये पता चलता है कि वो एसिडिक है। और अगर ओ एच नेगेटिव को देता है तो it means वो क्या है, बेस है। तो हम अब देखते हैं अल्कोहल के केस में। अल्कोहल के केस में क्या है, आर ओ एच, ये हमारे पास क्या है, जनरल फार्मूला है अल्कोहल का, ठीक है। तो अल्कोहल में क्या है, अल्कोहल में क्या है, ये ऑक्सीजन है, ये क्या है, ये अल्काइल ग्रुप है। अल्काइल ग्रुप बोले तो क्या है, मैंने आपको बताया सी एच थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे हम अल्कोहल में देखें कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज़्यादा है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपको पता है कि ऑक्सीजन की ज़्यादा होती है। तो ये ऑक्सीजन जो है इस हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन जो है वो विड्रा कर लेगा बच्चे, ठीक है। तो जब विड्रॉ कर लेगा तो क्या हुआ कि अब इस हाइड्रोजन के पास कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है, मीन्स ये बॉन्ड क्लीव हो गया, टूट गया। तो क्या हो गया, आर ओ ओ पे क्या आ गया, नेगेटिव आ गया, क्योंकि इसने अपना इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन छीन लिया अपनी तरफ। प्लस यहाँ से क्या निकल गया, एच पॉजिटिव बाहर निकल गया। तो एच पॉजिटिव बाहर निकल रहा है तो it means ये कौन सा इसका नेचर है, एसिडिक नेचर है। इसका, इसका कौन सा नेचर है, एसिडिक नेचर है, ठीक है बच्चे। लेकिन अब क्वेश्चन ये राइज होता है, बहुत सारे बच्चे इस चीज़ पे कंफ्यूज थे कि हाँ हम, हमें ये तो पता चल गया सर कि अल्कोहल का एसिडिक नेचर है, लेकिन अ, सर आप कह रहे हो कि अल्कोहल हमारे पास वन डिग्री है, टू डिग्री है और थ्री डिग्री है, तो इन तीनों में से ज़्यादा एसिडिक कौन है और उ-, उसको हम कहते हैं एसिडिक strength. तो एसिडिक strength के बारे में हमें बताइए। तो वो मैं आपको बताता हूँ बच्चे कि बिल्कुल सिंपल है। मैंने आपको क्या बताया कि वन डिग्री अल्कोहल में क्या बताया मैंने आपको कि ये आपके पास वन डिग्री अल्कोहल है, कार्बन के साथ क्या था यहाँ पे सी एच टू और यहाँ पे सी एच थ्री, तो ये आपका क्या था वन डिग्री अल्कोहल, ठीक है। यहाँ पे एक अल्काइल ग्रुप है। फिर क्या था टू डिग्री में क्या था कि इस कार्बन के साथ दो अल्काइल ग्रुप अटैच थे और यहाँ पे टू एच की जगह अब क्या हो गया, एक एच हो गया, तो ये कौन सा हमारे पास टू डिग्री अल्कोहल। और फिर क्या है थ्री डिग्री में क्या था, सी के साथ तीन अल्काइल ग्रुप अटैच थे बच्चे, और यहाँ पे क्या था ओ एच, अब तीन हो गए तो हमारे पास ये क्या है थ्री डिग्री अल्कोहल हो गया।
ठीक है, अब हमें इन तीनों में से देखना है कि ज़्यादा एसिडिक कौन है। ठीक है, इसको हम थोड़ा खोल के लिख लेते हैं, आपकी कंफ्यूजन ज़्यादा ना रहे ओ एच के बॉन्ड को, क्योंकि इसी ओ एच से, अ, जो है वो ऑक्सीजन जो है वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को विड्रा करता है on the basis of electronegativity, और एच जो है वो एच पॉजिटिव की फॉर्म में बाहर निकल जाता है और वो एसिडिक रहता है। तो वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री में मोर एसिडिक कौन है। ठीक है बच्चे, तो आपको याद रखना है कि जो भी हमारे पास सी एच थ्री ग्रुप होता है, एल्काइल ग्रुप होता है, एल्काइल ग्रुप याद रखना है, इसको हम क्या कहते हैं, आर, एल्काइल ग्रुप। ये एल्काइल ग्रुप आपके पास प्लस आई इफेक्ट शो करता है। ठीक है बच्चे, याद रखना है, प्लस आई इफेक्ट बोले तो inductive effect, positive inductive effect means जहाँ भी सी एच थ्री अटैच होता है, एल्काइल ग्रुप अटैच होता है, तो जिसके साथ ये अटैच होता है उसको इलेक्ट्रॉन्स देता है, उसको इलेक्ट्रॉन्स क्या करता है, देता है। इसको हम क्या कहते हैं, प्लस आई इफेक्ट। तो अगर मान लो कोई हैलोजन है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, तो वो हैलोजन इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ क्या करता है, अट्रैक्ट करता है on the basis of electronegativity, तो उसको हम कहते हैं माइनस आई इफेक्ट। लेकिन अल्काइल ग्रुप आपको याद रखना है कि ये प्लस आई इफेक्ट शो करता है, पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट शो करता है, और ये इलेक्ट्रॉन्स को देता है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की नीड होती है। समझ गए बच्चे आप, ये याद रखना है। तो अब देखो हम वन डिग्री अल्कोहल में देखें तो यहाँ पे पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट शो करने वाले कितने हैं, प्लस आई इफेक्ट का शो करने वाले कितने, एक अल्काइल ग्रुप है। ये अल्काइल ग्रुप यहाँ से कंटिन्यूसली इलेक्ट्रॉन्स को दे सकता है। यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे दो अल्काइल ग्रुप हैं, ठीक है, ये भी प्लस आई इफेक्ट शो करेगा, ये भी प्लस आई इफेक्ट शो करेगा, ठीक है। यहाँ देने वाले दो हैं, यहाँ देने वाला एक है, और यहाँ देने वाले क्या देने वाले, इलेक्ट्रॉन्स देने वाले, कुछ और नहीं, plus one plus one plus one, ठीक है, प्लस वन नहीं सारी प्लस आई। तो ये आई क्या है, ये पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट है। तो आप देखो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स को देने वाले तीन ग्रुप्स हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स को देने वाले कितने ग्रुप्स हैं, दो ग्रुप्स हैं। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स को देने वाले कितने ग्रुप्स हैं, एक ग्रुप है। अब देखो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, ज़्यादा है, हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, कम है। तो बच्चे क्या होता है कि, हाँ तो बच्चे क्या है कि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। मैंने आपको बताया कि ये, अ, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ लूज, अ, अट्रैक्ट करेगी तो एच पॉजिटिव यहाँ से बाहर निकलेगा, तभी जाके हमें पता चलेगा कि अल्कोहल एसिडिक है। अब देखो यहाँ पे पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट शो करने वाला एक अल्काइल ग्रुप है, मींस ये इसको इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है, इलेक्ट्रॉन्स एक ही ग्रुप यहाँ पे देने वाला है, तो फिर भी ये इससे इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, हाइड्रोजन से खींचेगा, अपनी तरफ विड्रा करेगा, ठीक है, कुछ हद तक ये इसको खींचेगा अपनी तरफ। लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो अल्काइल ग्रुप हैं एज कंपेयर टू वन डिग्री, ठीक है, तो यहाँ पे देने वाले कितने हैं, दो हैं, तो ये क्या है, ये ऑलरेडी दो ग्रुप्स यहाँ पे ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन्स देने वाले हैं, तो ये हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो सही, लेकिन as compare to one degree alcohol इसको ज़्यादा नीड नहीं है इलेक्ट्रॉन्स को खींचने की हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि ऑलरेडी इसको दो अल्काइल ग्रुप्स जो हैं वो प्लस आई इफेक्ट जो है वो शो कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स देने वाले इफेक्ट शो कर रहे हैं। प्लस आई इफेक्ट क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन्स देने वाला इफेक्ट। तो यहाँ पे एक ग्रुप है इलेक्ट्रॉन्स देने वाला, तो यहाँ पे दो जो हैं वो इलेक्ट्रॉन्स देने वाले ग्रुप हैं, ठीक है। तो it means in दोनों के कंपैरिजन में इसको यहाँ पे एक ग्रुप जो है वो इलेक्ट्रॉन्स देने वाला है, तो ये वन डिग्री जो है ये टू डिग्री से ज़्यादा एसिडिक हुआ। कैसे ज़्यादा एसिडिक हुआ? क्योंकि टू डिग्री में दो ग्रुप हैं इलेक्ट्रॉन्स देने वाले, तो इलेक्ट्रॉन्स खींच सकता है ये हाइड्रोजन से, मींस एच पॉजिटिव बाहर जा सकता है, लेकिन इसको ऑलरेडी यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो दो ग्रुप्स दे रहे हैं, तो ये वीक एसिड है। तो ये भी, ये जो है one degree alkyl group, sorry alcohol, यहाँ पे एक अल्काइल ग्रुप जो है वो पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट शो कर रहा है, मीन्स इलेक्ट्रॉन्स देने वाला इफेक्ट जो है वो शो कर रहा है। तो इसको भी ज़्यादा नीड नहीं है इलेक्ट्रॉन्स को हाइड्रोजन से अट्रैक्ट करने की, लेकिन फिर भी ये करता है। तो सो इसीलिए हम अल्कोहल्स को क्या कहते हैं, वीक एसिड कहते हैं, ज़्यादा स्ट्रांग एसिड नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अल्काइल ग्रुप्स ऑलरेडी हैं जो कि इलेक्ट्रॉन्स इनको देते हैं बच्चे, ठीक है। तो यहाँ पे एक देने वाला है तो है एसिड, लेकिन कैसा है, वीक एसिड है। तो यहाँ पे दो देने वाले हैं, तो it means ये भी एसिड है लेकिन वीक एसिड है, लेकिन वन डिग्री से कम एसिडिक है। क्यों? क्योंकि इसको दो ग्रुप्स जो हैं वो इलेक्ट्रॉन्स देने वाले हैं, ठीक है बच्चे। लेकिन यहाँ पे हम थ्री डिग्री में देखें कि जिसको हम टर्शरी अल्कोहल देते हैं, तो एक दो तीन, तीन अल्काइल ग्रुप्स हैं इसको पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट शो करने वाले, इलेक्ट्रॉन्स देने वाले। तो यहाँ पे क्या है, ये भी एसिड है लेकिन क्या है, वीकेस्ट एसिड है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तीन अल्काइल ग्रुप्स हैं इलेक्ट्रॉन्स को देने वाले, तो इसको ज़्यादा नीड नहीं है यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ विड्रा करने की। तो हम क्या कहेंगे कि सबसे ज़्यादा एसिडिक जो है वो वन डिग्री अल्कोहल है, सेकंड क्या है, उसके बाद कौन सा है टू डिग्री, और फिर क्या है three degree. It is only due to the presence of plus I groups, और प्लस आई ग्रुप्स कौन सा है, आर।
ठीक है, प्लस आई ग्रुप कौन का, कौन सा है, अल्काइल ग्रुप आर, कि जो इलेक्ट्रॉन्स देता है, प्लस आई इफेक्ट शो करता है। तो वन डिग्री में एक है, टू डिग्री में दो है, तो थ्री डिग्री में क्या है, तीन है। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ देने वाले तीन हैं, यहाँ देने वाले दो हैं, यहाँ देने वाले एक हैं। तो एसिडिक नेचर जो होगा वो होगा कैसे, इलेक्ट्रॉन्स को खींचने से, हाइड्रोजन से, तभी जाके एच पॉजिटिव जो है वो बाहर निकलेगा। जैसे मैंने आपको आ, अभी बताया, कहाँ पे बताया, ये बताया मैंने आपको कि ये इलेक्ट्रॉन्स को हाइड्रोजन से खींचेगा तभी एच पॉजिटिव बाहर निकलेगा तो एसिडिक होगा। लेकिन वन डिग्री में एक है, इसमें एक अल्काइल ग्रुप है, इसमें दो हैं और इसमें तीन हैं, तो इसमें तीन देने वाले हैं, तो ये हाइड्रोजन को इस से खींचने की इसको ज़्यादा नीड नहीं है। लेकिन फिर भी एसिडिक है, ये वीकेस्ट एसिडिक है, ये उससे थोड़ा ज़्यादा है और ये सबसे ज़्यादा है। ठीक है बच्चे, तो आ, मुझे लगता है कि जिस बच्चे की ये कन्फ्यूजन थी वो दूर हो गई होगी। इसके साथ ही मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि अगर हम वाटर और अल्कोहल को देखें, वाटर और अल्कोहल को, ये दो केस अगर हम देखें, केस फर्स्ट और केस सेकंड, और अगर हम देखें कि इन दोनों में से ज़्यादा एसिडिक कौन होगा, कि पानी ज़्यादा एसिडिक है या अल्कोहल ज़्यादा एसिडिक है, तो कौन ज़्यादा एसिडिक होगा। ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, याद रखना आपको, हम सोचेंगे कि भाई अल्कोहल ज़्यादा एसिडिक होगा, पानी एसिडिक नहीं होता, लेकिन ऐसा नहीं है। Water is more acidic, water क्या है, ज़्यादा एसिडिक है एज कंपेयर टू अल्कोहल। ठीक है, अब आप सोचोगे कि ऐसा क्यों, ठीक है, तो अगर आपने मेरी ये वीडियो देखी है और आप समझे हो तो आपको इसकी समझ आ जाएगी कैसे हम खोल के लिखते हैं वाटर को। वाटर क्या है, H H O H two. Alcohol क्या है, आर ओ एच। ठीक है बच्चे, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे इस ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन देने वाला means plus I effect show करने वाला एक अल्काइल ग्रुप है। ठीक है, तो इसको, इस ऑक्सीजन को ज़्यादा नीड नहीं है इस हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन को खींचने की। लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे इस ऑक्सीजन के साथ कोई भी अल्काइल ग्रुप नहीं है, ना ही यहाँ से इसको प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है और ना ही यहाँ से प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है। तो ये ऑक्सीजन बड़ा इजीली और इसको नीड है, यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ क्या कर लेगा, खींच लेगा और एच पॉजिटिव जो है वो बाहर निकल जाएगा easily as compare to alcohol. ठीक है, वाटर में इजीली जो है एच पॉजिटिव बाहर निकल जाएगा एज कंपेयर टू अल्कोहल। क्यों? क्योंकि अल्कोहल में अल्काइल ग्रुप है जो कि प्लस आई इफेक्ट शो करता है, लेकिन वाटर में कोई भी अल्काइल ग्रुप नहीं है जो कि प्लस आई इफेक्ट शो करे। That's why water is more acidic than alcohol.
और अगर अल्कोहल में हम देखें तो one degree is more acidic than two degree and two degree is more acidic than three degree. तो बच्चे मैंने आपको जो नोट्स भेजे हैं वो नोट्स आप अच्छे से पढ़ें, बिल्कुल इजी लैंग्वेज में मैंने हर एक मैकेनिज्म भी एक्सप्लेन किया हुआ है और आप जब पढ़ोगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छे नोट्स मैंने बनाए। Thank you.